Hello everyone, I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। आप सभी का स्वागत है Chiranjeevi Classes पर। मैं Ankit Tyagi आप सभी लिए एक और बेहतरीन सेशन लेके आया हूं। सेशन क्या है? मैथमेटिक्स strategy के ऊपर। उससे पहले मैं अपने बारे में बता दूं, मैंने ये एग्जाम्स क्लियर किए हैं, UPSC CDS, IMA के लिए क्लियर किया है मैंने, ये एएफए के लिए किया था मैंने, और ये वाला भी एएफए के लिए किया, इसका एसएसबी मार्च में। SSC CGL दिया मैंने 2022 क्वालिफाई किया, 2023 क्वालिफाई किया है। cpo मैंने 2022 क्वालिफाई किया, 2023 क्वालिफाई किया, chsl मैंने 2022 क्वालिफाई किया और 2023 क्वालिफाई किया है, और मैंने जीडी भी क्वालिफाई किया 2023 का, और मैंने ग्रुप डी 2019 में जो वैकेंसी आई थी वो भी क्वालिफाई किया। ये तो मेरे बारे में। अब आते हैं अपन मेन पॉइंट पे, क्या strategy किस चीज की? मैथमेटिक्स की। मैं आपको समझाऊंगा मैथमेटिक्स कैसे प्रिपेयर करनी है बहुत छोटे टाइम में। आप जानते हैं एग्जाम्स आने वाले, cpo का आने वाला है, मैथ्स CGL का आने वाला है, और CHSL भी आने वाला है। ज़्यादा टाइम नहीं है, और जो बिगनर्स हैं वो भी इस strategy को फॉलो कर सकते हैं, और जो रिपीटर्स हैं वो भी फॉलो कर सकते हैं, because time काफ़ी है अभी CGL में, तो आप शुरुआत से करेंगे तो अच्छा बेस बनेगा। मैथ्स को हम दो पार्ट में करते हैं डिवाइड, तीन में करते हैं बेसिकली, कैलकुलेशन, ठीक है, अरिथमेटिक और एडवांस मैथ्स। ध्यान रखना ये strategy केवल एसएससी की नहीं है, सीडीएस के लिए भी क्वालिफाई है। मतलब मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स होती है किसी भी एग्जाम में, जब आप सॉल्व करना जानते हो तो करना जानते हो, ठीक है। सबसे मेन पार्ट होता है कैलकुलेशन। आपको बेसिक्स पहले क्लियर करनी पड़ेगी किस चीज की कैलकुलेशन की, क्योंकि गेम किस चीज का है, एक्यूरेसी का और स्पीड का। तो एक्यूरेसी तो बन ही जाएगी क्योंकि आप कॉन्सेप्ट पढ़ोगे, सवाल करोगे तब, पर स्पीड भी जरूरी है। स्पीड अगर नहीं होगी तो कैसे क्वालिफाई करोगे सब पेपर को। करना क्या है आपको, एटलीस्ट एक से लेकर 25 तक टेबल तो आनी ही चाहिए। अब टेबल कैसे याद करें, सबसे बड़ा प्रॉब्लम लोगों को आता है टेबल कैसे याद करें, रट्टा मारना पड़ता है, रट्टा नहीं जाता हमसे, लोग ऐसे बच्चे बोलते हैं। करना है क्या आपको, रोज सुबह उठ के टू बाई टू के मल्टीप्लाई करने हैं। टू बाई टू मतलब फिफ्टी सिक्स इंटू सेवेंटी थ्री किया, ठीक है, ऐसे sixty four into eighty eight किया, ऐसे दस लिखो, रैंडम नंबर लिखो, मल्टीप्लाई करो। और हाँ, मल्टीप्लाई कैसे करना है आपको, ट्रिक से करना है, ऐसे नहीं कन्वेंशनल मेथड नहीं। या तो टेबल आनी चाहिए आपको या फिर ट्रिक आनी चाहिए। तो ट्रिक आएगी तो टेबल्स भी आ जाएंगी। ट्रिक क्या क्या होती है आप जानते ही होंगे, वीडियोस देखेंगे या हमारी मैथमेटिक्स की कैलकुलेशन की, तो आप पता चल जाएगा कि आपको कैसे मल्टीप्लाई करना होता है। इसको ऐसे करते हैं, इसको ऐसे करते हैं, इसको ऐसे करते हैं, ठीक है। अब एक तो ये तो हो गया टेबल्स का, आपको स्क्वायर्स आने चाहिए, क्यूब्स आने चाहिए, स्क्वायर रूट पता होना चाहिए आपको, क्यूब रूट कैसे निकालते पता होना चाहिए, ठीक है। ये सब पता कैसे चलेगा, एक तो रटने पड़ेंगे, पच्चीस तक तो रटने पड़ेंगे, पच्चीस तक स्क्वायर और क्यूब तो रटने ही पड़ेंगे किसी भी हालत में, ठीक है। और बाकी के नंबर्स के स्क्वायर क्यूब निकालने ट्रिक आनी चाहिए आपको, वो जो कि जितनी भी ट्रिक्स हैं, टिप्स हैं, सब कुछ इस चैनल पे दे रखा है हर वीडियोस के अंदर। प्रशांत सर हैं जो सिखाने वाले आपको मैथमेटिक्स कैसे जल्दी करते हैं, ठीक है। बाकी कैलकुलेशन पार्ट अपना कंप्लीट हो चुका है। अब आया अर्थमेटिक। अर्थमेटिक में क्या होता है, बहुत लंबा सिलेबस है, रेशियो प्रोपोर्शन है, परसेंटेज है, एज है और सी I S I है। बेसिकली मैं जानता हूं कि पांच चैप्टर होते हैं मेन, रेशियो, प्रोपोर्शन, परसेंटेज और सी I S I होता है, जो बहुत बेस होता है मैथमेटिक्स का। ये आपने कर लिया तो बाकी जो एलिगेशन है, मिक्स एलिगेशन है, ये सब उसी का ही अलग स्वरूप होता है। आपका बेस स्ट्रॉन्ग होगा तो भी वो भी स्ट्रॉन्ग होगा। करना कैसे बेस स्ट्रॉन्ग? आप अगर बिगनर हो तो करना क्या आपको, पहले तो आप इस चैनल पे जाएं और जितने बेसिक से सीख सकते हैं। दूसरा टॉपिक क्या होगा जो आपको फॉलो करना है वो है टेंथ की एनसीईआरटीज मैथमेटिक्स की। एनसीईआरटीज में जो सवाल दे रखे हैं ना मैथमेटिक्स के, वो बहुत ही कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी के अच्छे होते हैं। अरिथमेटिक आपने पढ़ी तो एनसीईआरटी लगा दो, ठीक है। टेंथ लेवल के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उन सब टेंथ का ही होता है मतलब बेसिकली बेस तो, ठीक है। आर एस अग्रवाल भी आती है, आर डी शर्मा भी आती है, इनके कुछ चुनिंदा छाट छाट के सवाल लाओगे तो आपका बहुत सारा बेसिक ठीक हो जाएगा। अरिथमेटिक को बेसिकली करना क्या है आपको, पहले वीडियोस देख के जो इस चैनल पे हैं उनसे समझना है क्या होता है रेशियो, परसेंटेज क्या होता है, उनके basic to high level, basic to high level क्रमबद्ध तरीके से सवाल लगाने। सपोज को बेसिक के आपने लगाए सौ सवाल, फिर मीडियम लेवल सौ लगाए, फिर हाई लेवल सौ लगाए, ऐसे चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करनी है। एक बार आपने सभी चैप्टर्स की प्रैक्टिस कर ली, उसके बाद करना क्या है आपको, कोई भी पीवाईक्यू बेस्ड बुक उठानी है। जैसे सपोज को आपने पिनेकल उठाई, ठीक है, अब उसमें अर्थमेटिक जितने भी चैप्टर है हर डे पांच क्वेश्चन हर चैप्टर लगाने हैं। अब मिक्स में करना है, हर दिन क्या करना है, रेशियो, परसेंटेज, एज या फिर सी I S I और मिक्स एलिगेशन जितने भी चैप्टर हैं उनके पांच पांच सवाल लगाने हैं, ठीक है। तो आपका क्या होगा, मिक्स प्रैक्टिस होगी। अगर आप चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करते हैं तो क्या होता है, आपको एक तरह का सवाल करने का माइंडसेट बन जाता है कि यार मुझे अब एज का करना है, मुझे अब सी एस आई का करना है, मुझे अब परसेंटेज का करना है। तो आप वो जो रूल्स आपने रट रखे हैं, जो ट्रिक रट रखी हैं, जो बेसिक चीज़ आप रट रखी हैं आपने, वो आप बार बार लगाते हो तो सॉल्व होता है सवाल। पर एग्जाम में कैसा आता है, मिक्स आता है, कभी एडवांस आएगा, कभी अर्थमेटिक आएगा, कभी कैलकुलेशन आएगा, तो ये सब चलता रहता है। तो अगर प्रैक्टिस भी आप कैसे करोगे, मिक्स में करोगे तो ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। अब एडवांस मैथ्स कैसे करते हैं तैयारी उसकी, एडवांस मैथ्स में क्या आता है, ट्रिग्नोमेट्री आती है, नंबर सिस्टम आता है और, और ट्रायंगल्स आते हैं, ज्योमेट्री, मतलब बेसिकली ज्योमेट्री, ये तीन पार्ट होते हैं। अगर आपको बेसिक स्ट्रॉन्ग करनी है वो कहां से होगी, सेम एनसीईआरटी। एनसीईआरटी में जो सवाल दे रखे हैं वो बेस है किसका, ज्योमेट्री का, ट्रिग्नोमेट्री का, नंबर सिस्टम का और ट्रिग्नोमेट्री मैंने बोली थी, खैर इन सबका बेस होता है एनसीईआरटी के अंदर, उनके जो एग्जाम्पल्स हैं प्रूफ नहीं करना है अपन को, सवाल करने, वो एक बार कर लिया आपने तो आपका बेस स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, हाँ यार इनसे सवाल बनते हैं। एनसीईआरटी खत्म कर ली, आप आर डी शर्मा ला सकते हो। आर डी शर्मा में जो छांट छांट सवाल लगाओ जो एग्जाम्स में आते हैं, सीबीएसई एग्जाम में आए हैं या फिर स्टेट बोर्ड में आए हैं, तो सवाल वहीं से उठते हैं, ठीक है। आपने एक बार बेस खत्म कर लिया, और अगर आपको बुक से समझ में नहीं आ रहा तो इस चैनल पर जो वीडियोस है वो देख सकते हो आप, ठीक है। उससे बेसिक क्लियर करने के बाद करना क्या आपको, फिर से पीवाईक्यू उठानी है। पीवाईक्यू बेस्ड बुक उठाओगे, उसके बाद आप वही स्ट्रेटेजी क्या है, पहले चैप्टर वाइज, चैप्टर वाइज करोगे पहले सवाल, ठीक है, उसके बाद मिक्स में करोगे। ये किया पांच सवाल उसके, पांच सवाल उसके, पांच सवाल उसके, एक दिन में चारों चैप्टर कर दिए, ऐसे करना है। पीवाईक्यू खत्म करने के बाद कभी कभी रैंडमली, मतलब कभी ज्यादा नहीं, कभी कभी जो हार्ड सवाल होते हैं, हार्ड सवाल, हार्ड सवाल होते हैं, मतलब नेट में मिल जाएंगे, टेलीग्राम ग्रुप्स होते हैं, उनको लगा सकते हो चेक करने के लिए मेरी नॉलेज कितनी है। बट बेसिक फोकस का होना चाहिए अगर एग्जाम क्लियर करना है, पीवाईक्यू। पीवाईक्यू नहीं लगाया तो कुछ नहीं लगाया। एसएससी कहाँ पूछता है, प्रीवियस में जो आया वही पूछता है। ज़्यादा टफ होती नहीं मैथ्स, सही बताओ तो मेरे हिसाब से। मैंने भी ये स्ट्रेटजी अपनाई थी, मैंने सेल्फ स्टडी करी मैथ्स की, मैंने एनसीईआरटी लगाई हुई है, आरडी शर्मा लगाई हुई है, और बेसिकली मैं सीबीएसई बोर्ड से था तो मैं टेंथ में भी ये लगाया था, हमारा पैटर्न ये था, आर डी शर्मा लगाओ टफ पेपर आता है, टफ पेपर आता है, तो मैंने आर डी शर्मा लगाई हुई है। और ये सब खत्म करने के बाद आपका मैथ्स स्ट्रॉन्ग तो हो ही जाएगा। आपने पीवाईक्यू लगा लिए, आपने बेसिक बुक्स लगा ली, और आपने चैप्टर रिवाइज भी कर लिया, कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लिए। फिर करना क्या है आपको, मॉक लगाने। एक तो होते हैं सेक्शनल, एक होते हैं फुल मॉक। सेक्शनल मॉक लगाने हैं, उनका एनालिसिस करना है, फुल मॉक लगाना है, उसका एनालिसिस करना है। एनालिसिस मेन होता है। करना क्या है आपको, जो सवाल आपने रॉन्ग किए, ठीक है, रॉन्ग किए, उनको जो कॉन्सेप्ट आपने गलती कौन सी करी चेक करनी पड़ेगी, गलती कौन सी करी। आपको कॉन्सेप्ट नहीं आता या कैलकुलेशन मिस्टेक करी, कैलकुलेशन मिस्टेक करी तो दैट्स ओके, आप थोड़ा कैलकुलेशन ध्यान दें, थोड़ा एक्यूरेसी भी ध्यान दें, ध्यान सवाल करें, जल्दबाजी ना करें। और आपने कॉन्सेप्ट रॉन्ग किया है तो फिर से वही video lecture, book, basics, advance, high to advance, मतलब बेसिक टू एडवांस सवाल लगाने हैं, इससे कॉन्सेप्ट वापस से क्लियर हो जाए, रिवाइज करना है। सेम एनालिसिस फुल मॉक का करना है। और अगर आप फुल मॉक नहीं दे रहे हो तो सेक्शनल मॉक देते रहें, सेक्शनल मॉक नहीं दिया तो फुल मॉक देते रहें। मॉक्स बहुत ज़रूरी है, पीवाईक्यू ज़रूरी है, और प्रैक्टिस से ही मैथ्स आती है। लगातार प्रैक्टिस करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ। आपने दस दिन छोड़ा मैथ्स को, मैथ्स आपको बहुत पीछे छोड़ देगी, कभी एग्जाम कर नहीं पाओगे, समझे ना। तो मैथ्स को मत छोड़ना। जीएस जरूरी है तो मैथ्स भी जरूरी है, हर चीज़ जरूरी है। मैथ्स स्ट्रॉन्ग होगी तो आप सीडीएस भी निकाल लोगे, एसएससी भी निकाल लोगे, सारे एग्जाम निकाल लोगे। मैथ्स बेसिक होता है और रियल लाइफ में मैथ्स चाहिए होती है। सब्जी खरीदने जाओ तो क्या करोगे, भैया बीस रुपये किलो देना, मैथ्स पता नहीं है, ठग लेगा तुमको, ठीक है ना। ऐसे समझो, रियल लाइफ समझो यार, मैथ्स बहुत ज़रूरी है। Best maths is logical thinking, logic अच्छी नहीं है आपकी तो क्या करोगे लाइफ में, ठीक है ना। ऐसे थोड़ी मैथ्स मारा जाता है सब्जेक्ट्स का, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद।